अस्सलाम वालेकुम। FastApi के इस लेक्चर सीरीज़ में मैं आपको अगेन खुशामदीद कहता हूँ। आज हम दोबारा से देखने वाले हैं कि किस तरीके से FastApi को हमने इंस्टॉल किया था पिछले दो लेक्चर्स के अंदर और किस तरीके से हमने FastApi को यूज़ किया था। Let's jump into it. Screen आपके सामने यहाँ पे आ रही है। हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर बेसिक एक ऐप बनाई थी FastApi की और फिर हमने बुक स्टोर की ऐप भी एक क्रिएट की थी which was very similar to the first one. और आज हम क्या करेंगे, थोड़ा सा रिवाइज करेंगे कि FastApi को हमने कैसे यूज़ किया था। FastApi क्या है, ये बेसिकली आपको जैसे पिछले लेक्चर्स के अंदर पता चल गया है कि ये एक बैक एंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो हमारे लिए वेब ऐप्स बनाने के लिए यूज़ की जाती है। और यहाँ पे आप देखें कि हम इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं, ये भी हमने देखा था पिछले लेक्चर्स के अंदर, और इसकी रिक्वायरमेंट्स कौन-कौन सी ये भी हमने देखा था। हमने पिप इंस्टॉल FastApi के थ्रू इसे इंस्टॉल किया था और यूवीकॉन के थ्रू हमने ASGI server के लिए यूवीकॉन को हमने इंस्टॉल किया था ताकि हम इसको रन कर सकें। अब इनको हमने इंस्टॉल करने का जो बेसिक तरीका था वो हमने कोंडा के थ्रू किया था, कोंडा इन्वायरमेंट्स के थ्रू किया था। मोस्ट ऑफ the people जो हैं वो python इन्वायरमेंट्स यूज़ करते हैं, हमने कोंडा इन्वायरमेंट्स यूज़ किया था। तो यहाँ पे हमने क्या किया था, बेसिकली हमने कोंडा का एक नया इन्वायरमेंट बनाया था, conda create minus n fast A P I underscore E N V करके, और फिर उसके अंदर इंस्टॉलेशन की थी। ठीक है, सो मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास कोंडा इन्वायरमेंट लिस्ट अगर मैं यहाँ पे लिखूँ तो मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे FastApi का इन्वायरमेंट यहाँ पे मौजूद है। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे कोंडा एक्टिवेट और यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, तो ये मेरे पास इसी इन्वायरमेंट के अंदर ये चीज़ें सेव हो गई हैं। अब हमें जो FastApi के ट्यूटोरियल्स हैं उसी डायरेक्टरी के अंदर होना है और जो मेरा फोल्डर है वो बेसिकली डॉक्यूमेंट्स की फोल्डर के अंदर यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब हम इस तरीके से एक बेसिक वे में देखेंगे कि किस तरीके से FastApi की जो ऐप कंस्ट्रक्शन है वो कैसे होती है। तो यहाँ पे मैं अगेन लिखूँगा ज़ीरो थ्री बेसिक्स और इसके अंदर सबसे पहले आपने काम क्या करना होता है, आपने मेन डॉट पाई के नाम से एक ऐप बनानी होती है, मेन डॉट पाई के नाम से। ठीक है, और आपको एक और फाइल चाहिए होती है which is called requirements, जो हम एंड पे बनाते हैं। अब हमने क्या करना है, हमने बेसिकली बिल्कुल स्टार्ट से शुरू से शुरू करना है और यहाँ पे हम लिखते हैं फ्रॉम, मैं इसको कोड को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और जब भी कोई ऐप बनाई जाती है इसको मैं थोड़ा सा बंद कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ from fast, from fast A P I import. अब यहाँ पे हम FastApi को इंपोर्ट कर लेंगे। ठीक है, अब मेन जो है हमारा फाइल नेम है, ठीक है, मेन हमारा फाइल नेम है और इस फाइल नेम के अंदर हम जिस नाम से ऐप को बनाएंगे that is called app is equal to FastApi। तो ये बेसिकली हमने क्या किया, हमने इंस्टेंस ऑफ FastApi यहाँ पे क्रिएट कर लिया, यानी कि इंस्टेंशिएट कर ली है अपनी FastApi की फाइल। इसको मैं कंट्रोल एस करके सेव कर लेता हूँ। अब अगला काम क्या है, we will actually use route. ठीक है, हम राउट को डिफाइन करेंगे और at the rate app dot get का राउट लगाएंगे यहाँ पे, और इस राउट के अंदर हम बताने वाले हैं कि हमने क्या चीज़ जो है वो चलानी है। तो यहाँ पे अगर आप देखें कि हमारे पास जो ये जो राउट है बेसिकली इसके अंदर हम देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारे पास कोई भी ऐप चलती है। अगर मैं यहाँ पे ए सिंक लिखता हूँ और फिर हम डिफ़ाइन करते हैं अपनी रूट को, और यहाँ पे कोई भी एक मैसेज को मैं प्रिंट कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं मैसेज लिखता हूँ और इसको मैं कह देता हूँ hello world we are learning on Codanics. तो ये इस तरीके से हमारे पास जो है ये राउट जो है वो चल जाएगा। मैं इसको कंट्रोल एस करके सेव कर लेता हूँ। अब ये राउट क्या करता है, ये बेसिकली डायरेक्ट करता है हमारी लाइब्रेरी को कि किस तरीके से आपने आगे जो है वो डिफरेंट डायरेक्शन के अंदर मूव करना है, और ये राउट के थ्रू हम डिफरेंट किस्म की राउटिंग यूज़ करेंगे आने वाले दिनों के अंदर भी, आने वाले लेक्चर्स के अंदर भी। अब यहाँ पे इसको मैंने कंट्रोल एस कर लिया, मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। अब आप स्ट्रक्चर गौर करें, यहाँ पे मेन डॉट पाई है यहाँ पे स्ट्रक्चर, और इसके अंदर हमारे पास ऐप मौजूद है, ठीक है। इस एक एनोलॉजी को आपने अपने माइंड में रखना है कि मेन डॉट पाई और फिर हमारे पास ऐप यहाँ पे मौजूद है। अब हम करने क्या वाले हैं, अपनी ऐप को रन करेंगे, और उसके लिए आपने क्या करना है, अपनी ऐप को रन करने के लिए आपने डाउन हेयर यहाँ पे आना है, ठीक है, और उसी फोल्डर के अंदर जाना है। मैं यहाँ पे सी डी करके जीरो थ्री के बाद बेसिक्स में चला जाता हूँ। इस फोल्डर के अंदर आके आपने यूवीकॉन लिखना है, ठीक है, जो हमने इंस्टॉल किया था server को रन करने के लिए। यूवीकॉन लिखा। यूवीकॉन लिखने के बाद हम मेन की फाइल में से कॉलन साइन लगा के ऐप को रन करने वाले हैं, ठीक है। यूवीकॉन मेन कॉलन साइन और फिर ऐप। जैसे मैं इसको रन करता हूँ, you will see कि हमारे पास जो ऐप है वो रन हो गई है एट this port. मैं अगर कंट्रोल प्लस सी को दबाऊंगा तो ये बंद हो जाएगी ऐप लाइक दिस। अदरवाइज मैं अगर दोबारा इसको रन करता हूँ अप एरो की दबा के, तो ये हमारे पास यहाँ पे ये ऐप जो है वो चल पड़ेगी। मैं इसको कंट्रोल दबा के अगर क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पे ओपन हो गई है, मैसेज लिखा रहा है hello world we are learning on Codanics dot com, ठीक है। अब आप एक चीज़ गौर कीजिएगा कि यहाँ पे हेलो वर्ल्ड के बाद we are learning at Codanics dot com के बाद मैं लिखता हूँ comma we also have a YouTube channel, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख देता हूँ एंड लेट्स सी कि हमारे पास ये चीज़ रन करती है कि नहीं करती, and we have to see that. मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ, कंट्रोल एस किया है, कंट्रोल एस करने के बाद मैं यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करता हूँ, there is nothing changed over there. उसकी रीज़न क्या है, अगर आप यहाँ पे इसको बंद करें और दोबारा से यूवीकॉन मेन और फिर आप ऐप लिखें समथिंग लाइक दिस, यहाँ पे अगर गौर करें इसके साथ माइनस माइनस अगर रीलोड लिखेंगे, नाउ यू विल सी कि आप जो भी चेंज करते जाएंगे वो आपकी जो ऐप के अंदर चेंजेस सेव होती जाएंगे। Let me go bit back, मैं इस तरीके से इसको कर लेता हूँ। Let's see we are learning with Codanics. तो मैं इसी मैसेज को इस तरीके से रखता हूँ, इसको सेव करता हूँ यहाँ पे मैंने रीलोड लिखा, ओके स्पेलिंग मिस्टेक थी, यूवीकॉर्न। अच्छा, अब मैंने जब इसको रन किया है, हमारी अभी भी जो प्रोफाइल है वो वहीं पे रन कर रही है, ठीक है, और रीलोड प्रोसेस जो है हमारे पास आते जाएंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कंट्रोल करके क्लिक करता हूँ, पीछे वाले को बंद कर देता हूँ, you see के हमारे पास यहाँ पे मैसेज आ गया। अगर मैं यहाँ पे वी को आई कर दूँ और मैं यहाँ पे कंट्रोल एस करूँ, आप देखें कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली रीलोड हो गया पेज। ऑब्वियसली आपको यहाँ पे नहीं नज़र आएगा until unless you refresh the page. तो इस वजह से हम रीलोड की कमांड जो है वहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये दो चीज़ें आपको पता चल गई कि हमने जब server को रन करना है, साथ में अगर हम रीलोड का फ्लैग डाल देंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारी ऐप बन रही है वो इस तरीके से रीलोड करती जाएगी ऑटोमेटिकली हर एक चीज़ को, और इसको अपलोड करती जाएगी ऑन डिफरेंट किस्म की जो हमारे पास ऐप्स जो है हम बना रहे हैं। इस लेक्चर में आपको समझ आ गई होगी कि किस तरीके से यूवीकॉर्न को हम यूज़ करते हैं और बेसिक ऐप को इंस्टेंशिएट कैसे किया जाता है और FastAPI को कैसे यूज़ किया जाता है। अगले लेक्चर में थोड़ा सा एडवांस लेवल पे चलेंगे और हम इसकी डिफरेंट और चीज़ें भी देखने वाले हैं, ठीक है जी। Follow me for more, subscribe, like and share ज़रूर कर दिया करें, और, uh, that's how you support us. See you in the next one.